बढ़ते पुदूशन और खराब हवा से लड़ने में कैसा हुआ आपका खालपान या आज आको बदाते हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं जिनकों समस्याएं हैं इस पॉल्यूशन से दोस्ट में सबसे पहले नाम आता है अस्थमारोवियों को तो आपको बता दे कि अस्थमारोवियों को क्या खाना है तो उसके लिए लहसुन प्याज अगरा कासी वक्त है तो बहुत जरूरी है रोजाना एक चमज त्रफला पाउडर ले और क्या ना खाएं तो बोगयम आपको बताते हैं तूद दही आधी काफी कम खाएं या अपको बताते हैं वही अब बात करते हैं हार्ड प्रब्लम वाले लोगों के इनके लिए हनका खाना बहुत जरूरी है हलका खाने में आप उट्स काला चाना चने के संतू ने सकती है वही क्या नहीं खाना है यह आपको बताते हैं फ्राइड हैवी खाना ना ले नॉन वेज कम खाये रागों कम खाये अब बात करते हैं डाइबिटीव रोगयों तो खाने में कैप ज्यादा ना रखें मिक्स आठीक के ओटी खाने आठा चावाल कम खाये वहीं आपको बता दें बच्चों के लिए क्या करना है 12 साल से बड़े बच्चों को 54 दें दिन में संतरा खा सकते हैं बादाम सेव दलिया कीहूं गोड़ 5 ग्राम हर कोई खा सकता है बच्चों क्या ना दे केला सुजी मैदा दगी खटी चीजे ना अब बात कर लेते हैं बड़ी उम्र के लोगों की तो ऐसे लोग शूप भी पी सकते हैं सबसों और देल का देल ज्यादा अच्छा होता है कि वहें गौब्ज जयानी की अनाज आटा चावल सूची आदी कम खाये जेहतमंद लोग आम दिनों की तरही खाना खा सकते हैं जिस आप द्रगुटी उचूल यानी काली मिर्च दो गराम हर दिन खा सकते हैं इस से अस्तमा की समस्या कम होती है पेफड़ी साफ होते है क्यों रियन हैल्टेक्स की रिपोंग